दोस्तों, अगर आप लहसुन की बुवाई अपने खेत में मशीन के द्वारा करवा रहे हो तो आपको किन किन बातों की सावधानियाँ रखनी है और दोस्तों कितने प्रकार के मॉडल ज़्यादा चलन में लहसुन बुआई के हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा चलन में दो प्रकार के मॉडल अवेलेबल हैं, जिसमें से एक है दोस्तों चेन वाली मशीन और दोस्तों दूसरी वाली है गिरारी वाली। दोस्तों, इन दोनों मशीनों की अपनी अपनी कुछ अलग अलग विशेषताएं हैं, उन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे और आपको क्या क्या सावधानियां रखनी है उन सभी को। मैं स्वयं छः साल से लगातार लहसुन की बुवाई मशीन से कर रहा हूं। मेरे सामने इन छः सालों में क्या क्या समस्या आई है लहसुन की बुवाई करते समय मशीन के द्वारा। इन पिछले छः सालों में मेरे सामने क्या क्या समस्या आई है, ज़्यादातर दोस्तों चार समस्या आती हैं। वो चार समस्या मैं आपको चार पॉइंटों में समझाऊंगा। दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, बीच बीच में स्किप मत कीजिएगा, वरना आपसे महत्वपूर्ण जानकारी मिस हो सकती है। दोस्तों, मैं हूं Vinod Patidar और आप सभी दर्शकों का अपने यूट्यूब चैनल Farmer Click पर स्वागत करता हूं। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर कर साथ में बेल आइकन की घंटी को दबाकर ऑल को सेलेक्ट कीजिएगा, ताकि हमारे यूट्यूब चैनल Farmer Click पर कृषि से संबंधित आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। दोस्तों, मशीन से लहसुन की बुआई करने के लिए आपको चार सावधानियां रखनी ज़रूरी हैं। दोस्तों, आपको पहली सावधानी, किसी भी मॉडल की मशीन से आप बुआई करो, दोनों मॉडल गिरारी वाली और चेन वाली, दोनों में ये सावधानी आपको अवश्य रखनी होगी। दोस्तों, अपने खेत में फर्स्ट हकाई गहरी करने के बाद जो भी आपके खेत में बड़े बड़े ढक्कर रहते हैं, वो बड़े ढक्कर नहीं होने चाहिए खेत के अंदर। दोस्तों, जितना बारीक खेत आप करोगे उतने ही अच्छी आपके खेत में मशीन से लहसुन की बुआई हो सकेगी। अगर दोस्तों आपके खेत में थोड़े बड़े ढक्कर रहेंगे तो दोस्तों आपके लहसुन की कलियां मिट्टी में ढंग से दबेगी नहीं और ऊपर ही रह जाएंगी। और अगर दोस्तों आप उनको मिट्टी के अंदर दबाने की कोशिश करोगे तो आपको लहसुन को गहराई में डालना पड़ेगा और गहराई में लहसुन कभी भी नहीं डालनी चाहिए। और दोस्तों, अगर आप खेत को बारीक रखोगे तो लहसुन की बुआई के बाद जो लहसुन की बुआई की मशीन के पीछे पाटा लगता है उससे आपकी कलियां आसानी से ढक जाएगी। दोस्तों, दूसरी सावधानी आपको रखनी है, जब आप लहसुन की एक एक कली कर लेते हो उसके बाद लहसुन की कलियों की ग्रेडिंग करना।
तो दोस्तों ग्रेडिंग करने के लिए आप हाथ के जो चानने आते हैं उसका प्रयोग कर सकते हो। उन चाननों की मदद से दोस्तों आपको लहसुन की कलियों की तीन वैरायटी बनाना है। बड़ी बड़ी कलियाँ अलग, मीडियम अलग और बारीक सबसे जो छोटी कलियाँ होती है वो अलग। तीन हिस्सों में आपको अलग अलग कलियों की वैरायटियाँ निकालनी है। अगर दोस्तों कलियों की बिना ग्रेडिंग के आप लहसुन की बुआई करोगे मशीन के द्वारा तो दोस्तों जिस प्रकार सोयाबीन बोने की गेर वाली मशीन आती है और जिस प्रकार उसमें सोयाबीन डाली जाती है, उसी प्रकार का सिस्टम लहसुन बोने की गिरारी वाली मशीन में भी होता है। अगर दोस्तों आपकी कलियाँ बिना ग्रेडिंग वाली होगी तो आप बड़ी कली के हिसाब से आपके मशीन की अगर चाल खोलोगे तो दोस्तों एक बड़ी कली के साथ में दो तीन छोटी कलियाँ भी साथ में गिरेगी। और यदि अगर दोस्तों आपने छोटी कली के हिसाब से अगर चाल खोली मशीन की तो दोस्तों छोटी कली की जगह बड़ी कली आके वहीं पर फंस जाएगी, उससे आपकी ना तो छोटी कली बाहर आएगी ना बड़ी आएगी। दोस्तों तीसरी सावधानी आपको ये रखनी है, अगर लहसुन की बुआई आपको आज करना है तो दोस्तों आपके घर पर जो भी कलियाँ पड़ी हैं उन कलियों को आप ऐसा ना हो कि बुआई आपको आज करनी हो और उन कलियों को कल शाम को ही आपने बारदान के अंदर भर लिया हो। दोस्तों आज बुआई कर रहे हो आप तो आज सवेरे ही आपको बारदान में भरकर कलियों को खेत पर लेकर आना है। दोस्तों बुआई से एक दिन पहले अगर आप लहसुन की कलियों को बारदान में भर लेते हो तो दोस्तों लहसुन की कलियाँ पानी छोड़ती है, उसमें बब बनता है, तो दोस्तों उसकी वजह से कलियाँ चिपक जाती है, वो फिसलती नहीं है। तो दोस्तों कलियाँ आपस में चिपकने की वजह से गिरारी वाली मशीन में वो निकलती नहीं है। अब दोस्तों बारदान कौन सा यूज करें? दोस्तों प्लास्टिक के बारदान में सिर्फ पंद्रह मिनट में ही लहसुन गीली हो जाती है, बप मार देती है, वो पानी छोड़ती हैं। दोस्तों घर से खेत तक लाने के लिए आपको या तो जूट के बारदान यूज़ करने चाहिए या फिर दोस्तों नेट वाले बारदान यूज़ करने चाहिए। दोस्तों अब चौथी सावधानी क्या रखें? तो दोस्तों चौथी सावधानी रखनी है आपको लहसुन की कलियाँ किसी भी फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड से आप उपचारित ना करें। दोस्तों अगर आप किसी भी फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड से उपचारित करते हो कलियों को तो वापस आपके सामने वही समस्या आएगी, लहसुन पानी छोड़ेगी, आपकी सारी कलियाँ फिर वापस आपस में चिपक के गुच्छा बन जाएगा उनका और मशीन से निकलने में उसको बहुत परेशानी आएगी। उससे तो अच्छा है दोस्तों आप अपने खेत को ही उपचारित कर लीजिए। दोस्तों कार्बन डाइजेब मैनकोजेब ढाई सौ ग्राम प्रति बीघा के हिसाब से हकाई से पहले अपने मिट्टी में डाल दीजिए, आपका खेत उपचारित हो जाएगा, तो बीज को उपचारित करने की क्या ज़रूरत है। दोस्तों अब बात करते हैं गिरारी वाली मशीन और चेन वाली मशीन, दोनों की अपनी अपनी अलग अलग क्या विशेषताएं हैं।
तो दोस्तों, गिरारी वाली मशीन और चेन वाली मशीन दोनों ही मशीन में एक क्यारी में उन्नीस नालियाँ चलती हैं। दोस्तों, चेन वाली मशीन के अंदर क्या होता है कि आप उसकी पेटी के अंदर जब अपनी कलियाँ डालते हो, उन्हीं कलियों के अंदर से उन्नीस चेन होती हैं दोस्तों। वो उन्नीस चेन घूमती रहती हैं और उन चेन के ऊपर ही दोस्तों कटोरियाँ लगाई जाती हैं। कुछ मशीनों में लोहे की कटोरी लगती है और कुछ में प्लास्टिक की कटोरियाँ लगाई जाती हैं। तो दोस्तों, जो लोहे की कटोरी वाली होती है उसमें आपके एक भी कटोरी मिस नहीं जाती है, लेकिन दोस्तों एक कली के साथ में वो कभी दो कलियाँ भी उठाती है, कभी तीन कलियाँ भी उठाती है एक ही कटोरी। और दोस्तों, जो प्लास्टिक वाली कटोरी होती है वह एक कली उठाती है, लेकिन उसमें बहुत सारी कटोरियाँ बीच में मिस जाती है दोस्तों। वो खाली कटोरियाँ जाती है, उसमें कली तो आ जाती है लेकिन गिर जाती है वापस। और दोस्तों, जो पेटी के अंदर आपकी कलियाँ इकट्ठी रहती हैं, उनमें से उन्नीस चेनें जब चलती हैं दोस्तों तो वो बहुत स्पीड से चलती हैं। तो दोस्तों, उन चेन पर लगी कटोरियाँ एक कटोरी एक कली दो कली उठा लेती है, उसके बाद बहुत सारी और भी कलियाँ नीचे पड़ी रहती हैं, उनमें से चेन बहुत स्पीड से चलती है, तो उस चेन की वजह से वो बाकी की जो हमारी पड़ी कलियाँ डैमेज होती हैं। तो दोस्तों, डैमेज होने की वजह से उनमें जर्मिनेशन बहुत कम होता है। दोस्तों, चेन वाली मशीन के अंदर अगर आप ग्रेडिंग वाली कलियाँ भी डालोगे तो सर्वप्रथम बड़ी बड़ी कलियाँ डाल दोगे तो उसको चेन वाली मशीन एक एक कली उठा लेगी। उसके बाद में दोस्तों आपके जो सेकंड नंबर की कलियाँ हैं दोस्तों, उसको अगर आप जब डालोगे तो वही मशीन आपकी कलियाँ एक नहीं बल्कि दो दो कलियाँ, तीन तीन कलियाँ एक एक साथ उठाएगी। और तीसरे नंबर की कलियाँ तो दोस्तों वो तो बहुत छोटी छोटी कलियाँ होती हैं, तो तीसरे नंबर की कलियाँ को तो वो पाँच पाँच कलियाँ भी एक साथ उठा सकती हैं। दोस्तों, चेन वाली मशीन के अंदर अगर आपको लहसुन कम या ज़्यादा करनी हो तो दोस्तों उसके लिए उसमें आरपीएम का सिस्टम होता है। दोस्तों, उसमें चेन को खोलकर फिर दूसरे चेन स्पॉकेट पर लगाकर उसका आरपीएम कम ज़्यादा करने पड़ते हैं। दोस्तों, उसको बहुत आसानी से हम कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों, गिरारी वाली मशीन, दोस्तों गिरारी वाली मशीन में कलियों के डैमेज होने का कोई ख़तरा नहीं होता है। और दोस्तों, उसमें जब हम ग्रेडिंग वाली सबसे बड़ी कलियाँ डालते हैं तब दोस्तों उसमें बड़ी कली के हिसाब से अपन उसमें चाल खोल सकते हैं। उसमें हर पाँच सेकंड में आप चाल को कम ज़्यादा कर सकते हो, उसमें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती है। फिर आप सेकंड नंबर की कलियाँ डालते हो तो सेकंड नंबर की कलियों के हिसाब से आप उस मशीन की चाल खोल सकते हो। दोस्तों, उसमें हर समय अगर आपको लगे कि हमारी कलियाँ ज़्यादा गिर रही है, कम गिर रही है, तो उसी समय आप मशीन को चलते चलते ही आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हो।
दोस्तों, मैंने आपको दोनों प्रकार की मशीनों के बारे में बताया है। अब इनमें से आपको कौन सी बेस्ट लगे आप उसका प्रयोग कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, मेरे अनुभव के हिसाब से मुझे तो गिरारी वाली मशीन बहुत ही बेस्ट लगी। आपको कौन सी मशीन पसंद है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।